गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आप लोग का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Examination Guru पे। आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं linear equation in two variables, RS Aggarwal के बुक से कर रहे हैं और वो हो जाएगा आपका एक्सरसाइज नंबर 3B का। और हम लोग अभी तक देखिएगा तो क्वेश्चन नंबर 14 तक आपका सॉल्यूशन हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 15 पे चले हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 15 को देखेंगे और इस सेशन में आपका क्वेश्चन नंबर 15 होगा और क्वेश्चन नंबर 16 और 17 जो है दोनों एक पैटर्न का है। तो यहाँ पर हम आपको 16 नहीं करेंगे, 17 का सॉल्यूशन प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, आज 15 होगा और 17 और सेम प्रोसेस आपका यूज होगा 16 में, ठीक है। चलिए टाइम को वेस्ट नहीं करते हैं, सीधा हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा आपका इक्वेशन कुछ इस टाइप का है और सेकंड इक्वेशन कुछ इस टाइप का है, ठीक है। और इसको हम लोग चाहते हैं सिंपलेस्ट, सिंपलेस्ट फॉर्म में लाने के लिए। तो यहाँ पर 7 को आप क्या कीजिए, दोनों टर्म्स में मल्टीप्लाई, यहाँ 2 को दोनों टर्म्स में मल्टीप्लाई, तो यहाँ हो जाएगा seven by plus three, sorry plus seven, seven into three twenty one minus two से मल्टीप्लाई कीजिएगा, लेकिन ध्यान दीजिए यहाँ माइनस है, यहाँ प्लस है, माइनस इंटू प्लस क्या होगा, माइनस टू एक्स, और यहाँ माइनस है, यहाँ प्लस है, यहाँ माइनस होगा फोर इज इक्वल टू फोर्टीन। इसको पहले सॉल्व कर लीजिए, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा minus two x plus seven y और ट्वेंटी वन में से आपका चला गया फोर, तो बच जाएगा सेवनटीन प्लस में इक्वल टू फोर्टीन। और जो आपका वेरिएबल का पार्ट है वो लेफ्ट साइड, जो नॉन वेरिएबल है वो राइट साइड, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा minus two x plus seven y और सेवनटीन इधर आएगा तो माइनस में होगा और फोर्टीन प्लस में है, तो फोर्टीन सेवनटीन में माइनस कीजिएगा तो बच जाएगा माइनस थ्री। तो इसको बोलेंगे इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ठीक है। यहाँ पर सेम प्रोसेस कीजिएगा तो हो जाएगा four by minus eight plus three x minus nine is equal to two. अब देखिए वेरिएबल का टर्म्स को रखेंगे हम लोग आपका लेफ्ट साइड और जो नॉन वेरिएबल है उसको रखेंगे राइट हैंड साइड। और देखा देखिएगा यहाँ पर से eighteen minus eight minus nine is equal to हो जाएगा आपका माइनस सेवनटीन और यहाँ पर टू होगा, तो three x plus four y बराबर बोल सकते हैं, इधर आएगा तो ये आपका प्लस में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 19, that is equation number second. ठीक है, अब यहाँ पर देखिए दोनों के बीच में कुछ रिलेशन आपको दिख रहा है तो उसको हम एलिमिनेट करने का कोशिश करेंगे। ठीक है, जैसे यहाँ पर देखिएगा x का जो कॉफिशिएंट है थ्री है और यहाँ पे x का कॉफिशिएंट टू है और यहाँ पे y का कॉफिशिएंट सेवन है और यहाँ पे y का कॉफिशिएंट फोर है। तो कोई भी जो कॉफिशिएंट है सेम वेरिएबल में वो मल्टीपल में नहीं है, तो हमको सिंपल सा देखिएगा तो यहाँ माइनस दिख रहा है और यहाँ पे प्लस दिख रहा है, तो दोनों को हम चाह रहे हैं कि दोनों वैल्यू को इक्वल कर दें। तो दोनों के बीच में सबसे मिनिमम नंबर कौन सा है जो दोनों से डिविजिबल है, थ्री से भी डिविजिबल हो और टू से भी डिविजिबल हो। टू थ्री जा सिक्स, यही एक नंबर बनता है, जिसको मतलब हमको सिक्स बनाना है। जब सिक्स बनाना है तो यहाँ पर आपको मल्टीप्लाई करना होगा थ्री से, ठीक है, और यहाँ थ्री को सिक्स बनाना है तो यहाँ इस इक्वेशन में मल्टीप्लाई करना होगा टू से। अब इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं तो माइनस सिक्स एक्स और थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो सेवन थ्री ज़ा twenty one y minus nine, that is equation number three हो गया। अब यहां पर देखिएगा टू से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो सिक्स एक्स होगा प्लस फोर टू जा एट वाई होगा और नाइन नाइनटीन टू जा थर्टी एट, ये हो जाएगा इक्वेशन नंबर फोर। अब यहाँ पर देखिएगा सिंपल अगर देखिएगा ध्यान से तो x का जो कॉफिशिएंट है वो प्लस में है, यहाँ जो x का कॉफिशिएंट है वो माइनस में। दोनों इक्वेशन को ऐड भी करेंगे तो अपने आप एलिमिनेट हो जाएगा। तो यहाँ पे कीजिएगा आप सिंपल सा equation third plus equation four, ठीक है। तो आपका थर्ड इक्वेशन क्या है, minus six x plus twenty one y is equal to minus nine, और आपका यहाँ पर देखिएगा फोर्थ इक्वेशन है plus six x plus eight y equal to thirty eight, ठीक है। अब देखिएगा प्लस माइनस दोनों है तो आपस में कैंसिल होगा, twenty one plus eight is equal to हो जाएगा ट्वेंटी नाइन वाई, और थर्टी एट में से आपका चला गया है नाइन, तो यहाँ बच जाएगा आपका ट्वेंटी नाइन, ठीक है, प्लस में होगा और ये ट्वेंटी वन से कटेगा एक बार में, तो यहाँ से आपका जो बाई निकल के आया है वो आ गया वन, ठीक है। बाई आपका क्या निकल के आया है वन, और ये बाई का वैल्यू आप इक्वेशन वन में पुट कीजिए या इक्वेशन टू में पुट कीजिए, then you will get the answer of x, ठीक है, then you will get the solution of x. तो अब यहां पर हम इस वैल्यू को पुट करेंगे इक्वेशन फर्स्ट में, ठीक है। इस वैल्यू को पुट करेंगे इक्वेशन वन में। इक्वेशन वन क्या है, two x plus seven y equal to minus three. <clears throat> जहां पे आपका बाई दिख रहा है वहां वन होगा, ये आपका x है, यहाँ पे कुछ नहीं होगा। Seven into one that is seven equal to minus three, और हम बोल सकते हैं माइनस टू एक्स और प्लस सेवन इधर आएगा तो माइनस सेवन में कन्वर्ट होगा, और माइनस थ्री और माइनस सेवन नंबर ऐड होगा लेकिन लिखाएगा माइनस में, माइनस से माइनस कट गया, टू के मल्टीपल में टेन फाइव बार में आता है तो x इक्वल टू फाइव हो गया। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का सॉल्यूशन, ठीक है। अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का सॉल्यूशन देख लिए हैं। अब हम लोग के पास क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन और सेवनटीन की बात आई है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन और सेवनटीन जो है वो सेम पैटर्न का है, सिर्फ डिफरेंस यहाँ पर है कि यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में फ्रैक्शनल के फॉर्म में दिया है, वहाँ पे सिंपल फॉर्म में दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन को करवा रहे हैं कि थोड़ा आपको ये सिक्सटीन से आपको डिफरेंट लगेगा क्योंकि ये फ्रैक्शनल के फॉर्म में, लेकिन ये क्वेश्चन सेम आपका सिक्सटीन जैसा ही है। चलिए टाइम को वेस्ट नहीं करते हैं, इसका सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। अब देखिएगा यहाँ पे कुछ लग रहा होगा तीनों इक्वेशन, यहाँ पे तीन इक्वेशन दिया हुआ है। एक्चुअली आपको लग रहा है तीन इक्वेशन है, लेकिन इक्वेशन आपका दो ही बनेगा, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, अगर इस इक्वेशन को पहले इससे हम इक्वेट करेंगे तो एक इक्वेशन जनरेट होगा, इस इक्वेशन को इससे अगर हम रिलेट करेंगे तो एक और इक्वेशन आपको मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान रख लीजिए, हम लोग को करना क्या है, पहला वाला को इससे करेंगे रिलेट, फिर उसके बाद इससे कर देंगे रिलेट, तो आपको वहां से क्या होगा, एक दो तरह का इक्वेशन मिलेगा। तो पहले हम ये दोनों को रिलेट करते हैं, तो ये हो जाएगा x plus y minus eight by two is equal to x plus two by minus fourteen by three, ठीक है। अब ये फ्रैक्शनल के फॉर्म में है, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई तो कर सकते हैं ना, यहाँ डिवाइड है तो यहाँ मल्टीप्लाई, यहाँ डिवाइड है तो यहाँ मल्टीप्लाई। तो ये आपका थ्री इस टर्म में मल्टीप्लाई होगा तो क्या बनेगा थ्री एक्स, ठीक है। ये थ्री आपका मल्टीप्लाई हो रहा है, एक स्टेप हम कम कर रहे हैं, ये थ्री को मल्टीप्लाई कर रहे हैं थ्री बाई और एट थ्री ज़ा twenty four is equal to two, इसमें मल्टीप्लाई कीजिएगा तो two x into two two ज़ा फोर बाई माइनस ट्वेंटी एट, ठीक है। अब यहाँ पे हम पहले बोल चुके हैं जो आपका वेरिएबल्स का पार्ट है, जहां एक्स वाई अल्फाबेट्स आया हुआ है, उसको कर देंगे हम लोग लेफ्ट हैंड साइड, जो नॉन वेरिएबल है वो राइट हैंड साइड। तो सारा एक्स वाई का जो वैल्यू उसको इधर कर देंगे, तो ये आपका थ्री एक्स plus three y और यहाँ से आपका टू एक्स आएगा माइनस फोर बाई जाएगा, और ये आपका जो ट्वेंटी फोर है इधर आएगा तो माइनस ट्वेंटी एट और ये हो जाएगा प्लस में ट्वेंटी फोर। यहाँ पर अगर देखिएगा तो थ्री एक्स में से टू एक्स जाएगा तो बच जाएगा एक्स, और थ्री बाई है प्लस में या फोर बाई है माइनस में तो यहाँ बच जाएगा वाई, ठीक है, माइनस बाई बचेगा, और ट्वेंटी एट में से ट्वेंटी फोर जाएगा तो माइनस फोर बचेगा, दैट इज इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है। सेम यहाँ पे वही प्रोसेस करेंगे, ये वाला को इससे करेंगे रिलेट, तो x plus y minus eight by two is equal to three x plus y minus twelve by eleven. Cross multiply, eleven से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो eleven x plus eleven y minus eighty eight is equal to six x plus यहाँ पे हो जाएगा two by minus twenty four, ठीक है। सेम जो प्रोसेस यहाँ किए थे सारा वेरिएबल इधर करेंगे। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे प्लस में है, यहाँ जाएगा तो माइनस में होगा। 11 में से 5 जाएगा तो बच जाएगा कितना, सॉरी 11 में से 6 जाएगा तो बच जाएगा 5x। यहाँ 11 बाई है, यहाँ पे प्लस टू बाई इधर आएगा तो माइनस में होगा, तो यहाँ बच जाएगा nine y is equal to eighty eight है, यहाँ पे आपका निगेटिव में, यहाँ पे आएगा तो पॉजिटिव में होगा। तो आपका 88 में से 24 को अगर माइनस करेंगे तो यहाँ 4 यहाँ पे 6, ठीक है, आपका बच जाएगा 64 और ये हो जाएगा इक्वेशन नंबर सेकंड, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए हम चाहें तो यहाँ पर x को करें या y को करें, लेकिन हमको अच्छा लग रहा है कि y वहाँ निगेटिव है, यहाँ पे y पॉजिटिव है, हम उसको y को ही हम दोनों को इक्वल कर देंगे। तो अब यहाँ पर देखिएगा वन है, यहाँ पे नाइन है, वन के मल्टीपल में नाइन आता है तो उसमें नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन यहाँ पर जो x का वेरिएबल, x का जो कांस्टेंट है वो इक्वल हो जाएगा। तो इक्वेशन फर्स्ट में अगर नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा nine x minus nine y equal to thirty six minus में, that is equation number three, ठीक है। अब देखिएगा इक्वेशन थ्री में आपका माइनस नाइन वाई है, इक्वेशन टू में प्लस नाइन वाई है, दोनों को ऐड कर दीजिए। तो यहाँ लिखिएगा equation third plus equation second, then you will get, ठीक है। इक्वेशन आपका थर्ड क्या है, nine x minus nine y equal to minus thirty six, और यहाँ पे देखिएगा आपका इक्वेशन थर्ड जो है, सॉरी सेकंड है, five x plus nine y equal to sixty four, ठीक है। दोनों को ऐड कर देना है। देखिएगा तो आपका y का जो टर्म है खत्म हो जाएगा और नाइन फाइव क्या हो जाता है, fourteen x equal to sixty four में से थर्टी सिक्स माइनस कीजिएगा तो ये क्या हो जाएगा, फोर्टीन में से सिक्स गया तो एट हो जाएगा, और ये आपका फाइव में से थ्री गया तो टू हो जाएगा, और वो भी प्लस में, और ये आप काट दिए तो यहाँ से x का जो वैल्यू निकल के आपका आया है, x का जो वैल्यू है वो टू निकल के आया। अब ये इक्वेशन आप इक्वेशन फर्स्ट में ही पुट कर दीजिए, ठीक है, इक्वेशन फर्स्ट में पुट कीजिए। इक्वेशन फर्स्ट मेरा ये वाला टर्म्स है, ठीक है, ये वाला है, तो आपका इक्वेशन फर्स्ट में पुट कीजिएगा तो ये हो जाएगा, इसको इक्वेशन फर्स्ट हम नहीं बोल रहे हैं, पुट इन इक्वेशन फर्स्ट, इसको इक्वेशन फर्स्ट फर्स्ट में पुट करना है, तो x minus y equal to minus four जो आपका इक्वेशन फर्स्ट था वहां पे x इक्वल टू टू होगा, minus y equal to minus four, minus y minus four plus है, इधर जाएगा तो माइनस में कन्वर्ट होगा, minus y equal to minus six, minus से माइनस कट गया तो y बराबर आपका हो गया सिक्स। तो यहाँ पर जो सॉल्यूशन हम लोग को निकल के आया है इसमें x एंड y का x इक्वल टू टू और y बराबर सिक्स। तो ये आपका था क्वेश्चन नंबर 17। सेम पैटर्न है, मैं आपको पहले भी बोल रहा हूँ, सेम पैटर्न क्वेश्चन नंबर 16 का है, आप ट्राई कीजिए। अगर नहीं बनता है तो इसके डिस्क्रिप्शन में आप चेक कीजिएगा, आपको वहां पर WhatsApp group मिलेगा, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए। फ्यूचर में कहीं पर भी आपको कोई भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम होता है तो आप वहां पे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकते हैं, आपको वहां पे सॉल्यूशन प्रोवाइड किया जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए for upcoming videos. Thank you for watching.